नमस्कार, आप देख रहे हैं newz world india, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका goodmorning india में। महाराष्ट्र में मुकेश अंबानी के घर एंटीलिया के पास विस्फोटक रखने की कहानी अब बहुत दूर निकल चुकी है। मामला सुलझने के बजाय उलझता हुआ जा रहा है। मनसुख मर्डर केस की जांच कर रही एनआईए ने एक मिस्ट्री वुमन को हिरासत में लिया है। बीती रात एनआईए दफ्तर में जिस महिला को लगाया गया उसके बारे में बताया जा रहा है कि महिला गिरफ्तार आरोपियों में से एक की करीबी है। दूसरी ओर इस मामले में सचिन वाजे और मनसुख के हत्या के आरोपी विनायक शिंदे की एक तस्वीर भी सामने आई है, जिसमें वो ऑडी कार में बैठे हुए नजर आ रहे हैं। एनआईए को मनसुख की हत्या की प्लानिंग ऑडी में ही करने का शक है। बताया जा रहा है कि मिस्ट्री वुमेन को एयरपोर्ट से हिरासत में लिया गया। केस में पहले ही एक मिस्ट्री वुमेन का जिक्र हो चुका है, जिसे ट्राइटन होटल में वाजे के साथ देखा गया था। होटल ट्राइटन में ही सचिन वाजे ने फर्जी आधार कार्ड बनाकर 100 दिनों के लिए कमरा बुक कराया था। फिलहाल इस महिला को लेकर अटकलें लगाई जा रही हैं कि एनआईए ने आधिकारिक बयान नहीं दिया है। मुंबई पुलिस का बर्खास्त कांस्टेबल विनायक शिंदे फरलो पर जेल से बाहर था। फिलहाल शिंदे 7 अप्रैल तक एनआईए की हिरासत में है। एंटीलिया के पास स्कॉर्पियो में विस्फोटक रखने के मामले में अब तक 8 गाड़ियां बरामद की जा चुकी हैं, जिसमें सबसे नई बरामदगी इसी ऑडी की है। एनआईए के सामने अब चुनौती है कि पूरे केस में वाजे के इस्तेमाल में लाई सभी गाड़ियों के कनेक्शन को सुलझाते हुए पूरे मामले से पर्दा उठाना। जम्मू कश्मीर में पुलवामा के काकापोरा में सुरक्षा बलों का आतंकियों से एनकाउंटर जारी है। कश्मीर जोन पुलिस ने ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है। काकापोरा इलाके में 2 से 3 आतंकियों के छिपे होने का शक है। बताया जा रहा है कि सुरक्षा बलों ने आतंकियों को चारों ओर से घेर लिया है। सुरक्षा के मद्देनजर प्रशासन ने पुलवामा में इंटरनेट सेवा को भी बंद कर दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सुरक्षा बलों को काकपोरा के संबूरा गांव में आतंकियों के छिपे होने की जानकारी मिली थी। इसके बाद जब सुरक्षा बलों ने इलाके में सर्च ऑपरेशन चलाया तो आतंकियों ने गोलीबारी शुरू कर दी। जवाब में सुरक्षा बलों ने भी जवाबी फायरिंग की है। फिलहाल इलाके की घेराबंदी कर दी गई है। बता दें कि पिछले एक हफ्ते में आतंकियों की ओर से श्रीनगर और सोपोर में 3 हमले हो चुके हैं। इससे पहले 29 मार्च को सोपोर में आतंकियों ने बीजेपी के प्रदेश सचिव और बीडीसी चेयरमैन फरीदा खान पर हमला किया था। इस हमले में एक पीएसओ समेत 2 की मौत हो गई थी। आतंकियों ने हमला उस वक्त किया जब डाक बंगले में बैठक चल रही थी। महाराष्ट्र और गुजरात में पिछले 24 घंटों में इस साल एक दिन में कोरोना संक्रमण के सबसे ज्यादा केस दर्ज किए गए हैं। बढ़ते कोरोना के बाद गुजरात के अहमदाबाद और महाराष्ट्र के मुंबई के बीच चलने वाली तेजस एक्सप्रेस को एक महीने तक रद्द कर दिया गया है। आईआरटीसी की तरफ से संचालित ट्रेन संख्या आठ दो नौ शून्य दो आठ दो नौ शून्य एक अहमदाबाद मुंबई सेंट्रल अहमदाबाद तेजस एक्सप्रेस आज से ठीक एक महीने तक के लिए निस्तरत कर दी गई है। गौरतलब है कि महाराष्ट्र में पिछले 24 घंटे के भीतर कोरोना के तिरालीस हजार से ज्यादा नए केसेस सामने आए हैं और ये संख्या बढ़कर 28 लाख से ज्यादा हो गई है। इससे पहले 28 मार्च को संक्रमण के सबसे ज्यादा मामले चालीस हजार सामने आए थे। महामारी की शुरुआत के बाद से राज्य में एक दिन में सबसे ज्यादा मामले सामने आए हैं। राज्य में संक्रमण से दो सौ उनचास और मरीजों की मौत हो गई है। इस तरह पिछले साल अक्टूबर के बाद से एक दिन में सबसे ज्यादा मौतें हुई हैं। संक्रमण से राज्य में अब तक कुल चौवन हजार से ज्यादा लोग दम तोड़ चुके हैं। इसके साथ ही राज्य में बत्तीस हजार छह सौ इकतालीस मरीजों को अस्पताल से छुट्टी मिलने के साथ ही चौबीस लाख तैंतीस हजार से ज्यादा लोग ठीक हो चुके हैं। राज्य में फिलहाल तीन लाख छियासठ हजार पाँच सौ तैंतीस मरीजों को उपचार चल रहा है। मुंबई में संक्रमण के आठ हजार से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं। वहीं महानगरपालिका बीएमसी ने कहा है कि महामारी की शुरुआत के बाद से एक दिन में संक्रमण के सबसे ज्यादा मामले सामने आए। शहर में संक्रमितों की संख्या चार लाख तेईस हजार से ज्यादा है। संक्रमण से मुंबई में अट्ठारह और मरीजों की मौत हुई है। पिछले साल दिसंबर के पहले सप्ताह से एक दिन में मौत का ये सबसे ज्यादा मामला सामने आ रहा है और शहर में अब तक ग्यारह हजार सात सौ चार लोगों की मौत हुई है। GoodmorningIndia की खबरों में इतना ही। आप बने रहिए NEWZ WORLD INDIA के साथ।